अगर प्रेगनेंसी में ये करेंगी तो आपकी 100% गारंटी के साथ डिलीवरी नॉर्मल हो सकती है। सिजेरियन ऑपरेशन की बजाय नॉर्मल डिलीवरी ही बेहतर रहती है और आप खुद अपनी नॉर्मल डिलीवरी की संभावना बढ़ा सकती हैं। कैसे बढ़ा सकती है, आज इस वीडियो में उसी टॉपिक पर चर्चा होगी। वीडियो को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। अगर आप चाहती हैं कि डिलीवरी आपकी इजिली से नॉर्मल तरीके से हो जाए, कम दर्द में हो जाए, तो आपको ये वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखना है। आजकल गाइस हो क्या रहा है कि महिलाएं लेबर पेन से बचने के लिए सिजेरियन डिलीवरी को चुनने लगी हैं, क्योंकि सिजेरियन डिलीवरी में पेन नहीं मालूम पड़ता है। लेकिन गाइस आपको बता दें कि आपके शरीर और बच्चे के लिए नॉर्मल डिलीवरी ही बेहतर होती है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद रिकवर होने में कम समय लगता है, जबकि सिजेरियन ऑपरेशन से बच्चा पैदा करने के बाद पूरी तरह से ठीक होने में महीनों लग सकते हैं और महीनों तक दर्द सहने और हफ्तों तक बिस्तर पे पड़े रहने से तो अच्छा है कि गर्भवती महिलाएं हमेशा नॉर्मल डिलीवरी को ही चूज करें। तो चलिए गाइस अब जान लेते हैं कि आपको किन टिप्स को फॉलो करना है जिससे कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस बहुत हद तक ज़्यादा बढ़ जाएं। चलिए अब जान लेते हैं। सबसे पहले आपको एक सही डॉक्टर का चुनाव करना है जो इन कामों में बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट हो। आपको पहला काम ये करना है। जब आपका नौवां महीना स्टार्ट होता है तो आपको काफ़ी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि नौवें महीने में अगर हम कुछ टिप्स अपना लेते हैं तो हमारी डिलीवरी नॉर्मल होने के चांस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। चलिए वो कौन से टिप्स हैं जान लेते हैं। पहला जो टिप्स है वो ये है कि जब भी आपका नौवां महीना जैसे स्टार्ट हो, होता है तो आपको रेस्ट तो करना है, लेकिन आपको एक्टिव रहना भी बहुत जरूरी है। आप योगा व्यायाम जरूर करें, इससे आपकी जो मांसपेशियां हैं वो बहुत ज्यादा एक्टिव रहती हैं और आपको डिलीवरी नॉर्मल होने में ज्यादा दिक्कत परेशानी नहीं होती है। तो योगा व्यायाम आपको जरूर करना है। और जब भी आप खाना खाती हैं, चाहे मॉर्निंग में खाना खाती हैं या फिर डिनर करती हैं, जब भी आप खाना खाती हैं तो दोस्तों आपको हमेशा 10 से 15 या फिर 30 मिनट तक जरूर टहलना चाहिए। आप अपनी छत पे भी टहल सकती हैं, जहां आपको जगह मिलती है तो वहां आपको खाना खाने के बाद जरूर टहलना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है, हमारे पेट में जो खाना हमने खाया है तो उसे पचाना बहुत ही जरूरी होता है। इसलिए हमारा डाइजेशन सिस्टम भी कमजोर नहीं होता है अगर हम टहल लेते हैं। तो आपको ये काम जरूर करना है। चलिए और भी टिप्स के बारे में जानते हैं कि आपको और क्या करना है। आपको खाने का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। आपको नौवां महीना जब स्टार्ट होता है तो आपको ज्यादा भारी चीजें नहीं खानी चाहिए जिसे आप एकदम से हजम ना कर पाएं। तो आपको जिसमें पचाने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है तो ऐसी चीजें थोड़ा आप अवॉइड करें। आप हेल्दी खाना खाएं। आप दिन में 4 बार खाइएगा लेकिन कम खाइएगा। इकट्ठा खाने से आपको बचना है। पूरी प्रेगनेंसी में ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। आप जान लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। नेक्स्ट जो टिप्स है वो ये है कि आप चाहती हैं कि आपकी डिलीवरी नॉर्मल इजीली से हो जाए तो आप जैसे कि सब्जी खाती हैं तो सब्जी में आप घी डालकर खा सकती हैं, लेकिन घी खाने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। मान लीजिए अगर आपका वजन पहले से ही ज़्यादा है तो आपको घी को थोड़ा संभल के खाना चाहिए, ध्यान से खाना चाहिए। आप एक चम्मच घी का सेवन नौवां महीना स्टार्ट होते ही आप कर सकती हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा ही कुछ है तो आप एक चम्मच से थोड़ा कम मात्रा में घी का सेवन कर सकती हैं। नेक्स्ट जो टिप्स है वो ये है कि आपका जब नौवां महीना स्टार्ट होता है तो आपको गुनगुने, हल्के गुनगुने पानी का सेवन अवश्य करना चाहिए। इससे क्या होता है, हमारी जो मांसपेशियां होती हैं वो थोड़ी ढीली सी हो जाती है, जिससे कि बच्चे को हेड डाउन करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। और बच्चा जब नीचे की तरफ हेड डाउन कर लेता है, मतलब बच्चा नीचे की तरफ सिर कर लेता है, तो बच्चेदानी का जो मुंह होता है, सर्विक्स माउथ ईजिली से ओपन हो जाता है और हमारी डिलीवरी भी नॉर्मल तरीके से हो जाती है। तो इन बातों को आपको हमेशा ध्यान रखना है। अब जो नेक्स्ट हम पॉइंट आपको बताएंगे वो वेरी इंपॉर्टेंट है, वो आपको ध्यान से सुनना है। आपकी सोने की पोजीशन के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपकी डिलीवरी नॉर्मल होगी या फिर सिजेरियन, क्योंकि अगर आप सही ढंग से प्रेगनेंसी के टाइम पर नहीं सोएंगी तो दोस्तों इससे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। जैसे कि आप सोती हैं और एकदम से अचानक उठती हैं तो इससे क्या होता है, हमारे बच्चे के गले में गर्भनाल भी फंस सकती है। जब हमारा नौवां महीना स्टार्ट होता है, नौवें महीने के अंत तक, तो हमें बहुत ही संभल के रखना रहना पड़ता है। तो आपको हमेशा हड़बड़ा के तो बिल्कुल भी उठना ही नहीं है। लेफ्ट पोजीशन में ज़्यादा से ज़्यादा सोना है, जिससे कि आपके बेबी को सही मात्रा में ऑक्सीजन, खून, पानी की मात्रा एकदम से मिल सके। तो इसीलिए कहते हैं कि गर्भावस्था के दौरान लेफ्ट साइड हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा गर्भवती महिलाओं को सोना चाहिए और राइट पोजीशन में आप सो सकती हैं, लेकिन आपको लेफ्ट पोजीशन में ज़्यादा सोना चाहिए। एकदम आपको उठना नहीं है, एकदम से झुकना नहीं है, ऐसे कोई भी कार्य आपको नहीं करने हैं। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। आपको दूध भी पीना है। आप दूध खाना खाने के दो घंटे बाद आप दूध का सेवन जरूर कीजिएगा और अपने खाने में बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। आपको हेल्दी खाना खाना है। पत्तेदार जो सब्जियां होती हैं, हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं, दालों का सेवन कीजिए। आप अपनी डाइट पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। साथ ही आपको वॉक करना है, वो बिल्कुल भी ना भूलें। तो आशा करते हैं गाइस आप लोग समझ गए होंगे। अगर आप इन टिप्स को फॉलो कर लेंगी तो हंड्रेड परसेंट आपके चांस बनते हैं डिलीवरी नॉर्मल होने के। तो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।